बिस्मिल्लाह रराह्मान रराहीम शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहबान नहायत रहन वाला है हम फिजिक्स का यूनिट फोर का रहे हैं टर्निंग इफेक्ट साफ फोर्सेश और आज हम उसमें करेंगे सेंटर आफ मैस आफ एन अब्जेक्ट the center of mass is the point where all of the mass of the object is concentrated turn to Allah before you return to Allah अपना रुख अल्लाह की तरफ मोर लें इससे पहले के हम अल्लाह के सामने पेश हो जाएं हमने अल्लाह के आगे तो इन दिन जाना है अल्लाह केता है सबसे बड़ा दुना है मेरी रहने से नाउमीद हो जाना जब भी आपको ख्याला है कि आप सीधे रस्ते पे नहीं हैं उसी वक्त अल्लाह की तरफ अपना रुख मोर लें और अल्लाह जो है वह हमें कहता है कि कुरान मजीद में बहुत सी निशानिया हैं उन लोगों के लिए जो गोरो फिकर करते हैं कि कुरान मजीद अल्लाह की भी जुई किताब है हम इसे अद्बी से तो पढ़ते हैं प्यारे बच्चों लेकिन समझे बगार हम इस पर गोरो फिकर कैसे कर सकते हैं तो आज से अपने उपर लाजिम कर लें कि आपने कुरान जुप को तर्जुए के साथ पढ़ना है उसे समझना है उस पर गोरो फिकर करना है उसकी इर्द गिर्द हमारी जिंदगी में बेशमार निशानिया हैं जिसकी तुज़ों कुरान में दलाई गई है कुरान को पढ़ें, अमल करें, अल्लाह से दोस्ती करें हम अपने सबक की तरफ आते हैं एक सिस्टम में दो पार्टिकल्स हैं, दो जर्रे हैं ए और बी जोके एक सक्त रॉड के साथ, हल्की रॉड के साथ जुड़े हुए अब आप इसमें देखें के let O be a point anywhere between A and B A اور B के दर्मियान एक point है O ठीक है अब अगर आप इस point पे force supply करते हैं यानि ताकत का इस्तमाल करते हैं तो system will move in the direction of force F without rotation तो system हरकत करेगा force की सिम्मत में लेकिन घूमेगा नहीं point O is the center of mass of the system जो point O है इसको हम center of mass of the system कहेंगे कि जो system की जितना भी mass है उसका center जो है वो O point है अब इसको थोड़ी सी दो situations और हो सकती है कि हम इन दो particles के उपर force जो है जो lighter particle है उसके करीब force अगर लगाएं तो system moves as well as rotate तो system move भी करेगा और rotate भी करेगा अगर हम O से जो heavier है जो particle है भी उसके करीब अगर हम force apply करते हैं तो system जो है तब भी move भी करेगा और rotate भी करेगा let the force be applied near the heavy particle the system moves as well as rotate यानी linear motion भी होगी और rotation भी होगी तो हम define कर सकते हैं center of mass of a system is such point where an applied force causes the system to move without rotation किसी भी system में center of mass वो नुकता है जहां force apply की जाए तो system घूमे बगार हरकत करे यानी सिरफ linear motion करेगा सीधी लाइन में घूमेगा नहीं अब हम दूसरी एक और टाम जाने की कोशिश करते हैं जिसको center of gravity कहते हैं यानी नुकता कशिश सकल का मरकस आपको पता है कि कोई भी object है a body is made up of large number of particles हर चीज जो है वो बहुत ज्यादा छोटे छोटे particles से बन कर मिली होती है जिनको atoms और molecules कहते हैं और ये particles जो हैं जमीन अपनी तरफ attract करती है earth attracts each of these particles vertically downward towards its center यानी जमीन के center की तरफ ये particles जो हैं वो attract होते हैं अमूदन vertically downward सीधा जमीन के center की तरफ weight is another word for the force of gravity और हम ये भी पाट चुके हैं के वजन कशेशे सकल का दूसरा नाम है और f is equal to mg is equal to weight तो a point where the whole weight of the body appears to act vertically downwards is called center of gravity of a body वो नुकता जहां पे एक पूरा वजन किसी भी object का कठा हो जाता है और vertically downward act करता है उसको center of gravity कहते हैं so this is the point at which the whole weight of the body can be taken as acting through at the point where the object will balance इस point पे object है वो balanced होगा वो हरकत नहीं करेगा at the center of gravity अब देखें के जैसे भी हमने सीसा के example पहले सबक में भी देखी थी तो center of gravity पे object balanced होगा अब हम देखते हैं के वो objects जो के regular और uniform है तो geometrical center is the center of gravity in regular and uniform objects उनका geometrical center जो है वो ही उनका center of gravity होता है इसी तरह triangle का center of gravity जो है अगर आप उसके जो corner से opposite line की midpoint पे line लगाएं तो जहां पे सारे intersections होंके वो उसका center of gravity होगा अगर एक से ज्यादा material इस्तमाल हो तो उस object का मरकज कशिशे सकल भी फरक होगा जैसे आप ये देखें कि for some objects the center of gravity is not located in the actual object कुछ objects का मरकज कशिशे सकल उनके बाहर होता है जैसे stool है, uniform, perpendicular pranks है, एक ring है तो आप देखें कि असल में उनका actual center of gravity बाहर होता है अब ये के why does the object balance object सवादन में क्यों आते हैं तो हमने पहले पढ़ा था कि anti-clockwise moment is equal to clockwise moment तो when the object is suspended from a point, it will come to rest when the clockwise moment is equal to the anti-clockwise moment जब anti-clockwise and clockwise moment equal होंगे तो object will be at balance अगर हम practical purposes के लिए देखें तो center of mass और center of gravity में कोई फरक नहीं होता अगर gravitational force जो है वो एक जैसी है practical purposes में center of mass और center of gravity जमीम पे एक ही चीज़ होती है अभी तक हमने जो चीज़ें पढ़ी हैं उसमें है the center of gravity of our body is the point at which all the mass of the body may be assumed to be concentrated फर्स किया जाता है कि उसका सारा mass एक ही नुकते पे जमा हो गया है फिर दूसरा point हमने ये पढ़ा कि the point through which the force of gravity is considered to act vertically downwards वर्टीक अमूदन नीचे की तरफ कशिशे सकल इस पे अमल करती है और ये force जो है weight of the body के बराबर होती है यानि कशिशे सकल का दूसरा नाम वज़न है the point about which the body would balance और ये center of gravity वो point होता है जिसके कोई object balance होता है और the center of gravity of a homogenous body is at its geometrical center एक uniform जो body है उसका center of gravity जो है उसका geometrical center होता है और हमने तकोन का भी देखा था कि अगर उसको corner से midpoint तक line लगाई जए जहां पे वो सारे intersections होंगे वो उसका center of gravity होगा अमीद है आपको सबक समझ आया होगा इस चैनल को subscribe करें इस वीडियो को like और share करें